आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। पहले मुख्य समाचार। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने फिर कहा, न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रणाली रहेगी जारी, मंडियाँ भी नहीं होंगी बंद। भोपाल और खंडवा में महापौर पद के लिए ओबीसी महिला होंगी उम्मीदवार, ग्वालियर देवास समेत पांच नगर निगम अनारक्षित महिला महापौर के लिए रिजर्व। स्वास्थ्य मंत्री डॉ प्रभुराम चौधरी ने कहा, प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को और ज्यादा प्रभावी बनाया जाएगा। आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश के तहत राज्य में 800 नवीन दुग्ध सहकारी समितियों का गठन किया जाएगा। और प्रदेश को मिला best state promoting sports award. अब समाचार विस्तार से। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने एक बार फिर सरकार का रुख स्पष्ट किया है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी प्रणाली जारी रहेगी और कृषि सहकारी विपणन समितियों द्वारा संचालित मंडियों को बंद नहीं किया जाएगा। एक ट्वीट में श्री तोमर ने कहा है कि कोई भी व्यक्ति किसानों की जमीन नहीं छीन सकता और न ही फसल खरीदने वाले किसानों की जमीन में कोई परिवर्तन कर सकता। श्री तोमर ने यह भी कहा है कि कोई भी ठेकेदार पूरा भुगतान किए बिना अनुबंध खत्म नहीं कर सकता। कृषि मंत्री ने कहा है कि नए कृषि कानूनों के तहत किसान अपनी फसल उगाने से पहले ही उसके दाम तय कर सकता है। उन्होंने कहा कि फसलों के खरीदारों को समय पर भुगतान करना होगा और ऐसा नहीं करने पर ठेकेदारों को कानूनी कार्रवाई का सामना करना पड़ेगा। प्रदेश के नगर पालिक निगमों, नगर पालिकाओं और नगर परिषदों के आगामी सामान्य निर्वाचन के लिए महापौर और अध्यक्ष पद के आरक्षण की कार्रवाई आज भोपाल में हुई। इसके तहत भोपाल और खंडवा में अगली महापौर अन्य पिछड़ा वर्ग से महिला होंगी, जबकि ग्वालियर, देवास, बुरहानपुर, सागर और कटनी में अनारक्षित महिला महापौर बनेंगी। इंदौर, जबलपुर, रीवा और सिंगरौली महापौर का पद अनारक्षित हो गया है, जबकि निन्यानवे हजार नगर पालिकाओं में सारंगपुर, सिवनीमालवा, बेगमगंज, टीकमगढ़, नौगांव, पोरसा, अशोकनगर, डोंगर परासिया, कोतमा, सिहोरा, पसान, सीधी, बड़नगर, गंजबासौदा, नरसिंहगढ़, सीहोर, पीथमपुर, बड़वाह, सेंधवा, नरसिंहपुर, आगर, शाजापुर, दमोह, खाचरोद, उमरिया, गाडरवारा और अनूपपुर अनारक्षित है। वहीं बैतूल, विदिशा, राजगढ़, पिपरिया, पन्ना, खरगोन, गढ़ाकोटा, बालाघाट, नैनपुर, महिदपुर, शिवपुरी, बैरसिया, मुलताई, देवरी, दतिया, गुना, वारासिवनी, चौरई, सौसर, अमरवाड़ा, करेली, नीमच, अंबाह, मंडीदीप और शुजालपुर नगर पालिका महिलाओं के लिए आरक्षित की गई है। इसके अलावा जावरा, छतरपुर, धार, सनावद, नेपानगर, आष्टा, ब्यावरा, हरदा, पांढुर्णा, श्योपुर कला, होशंगाबाद, रायसेन और मंदसौर से ओबीसी महिला उम्मीदवार हो सकती हैं, जबकि मकरोनिया, डबरा, आमला, चंदेरी, बीना, लहार और महाराजपुर एससी और झाबुआ, पाली, मलाजखंड एसटी उम्मीदवारों के लिए आरक्षित की गई है।
स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कल देर शाम उमरिया जिला अस्पताल का निरीक्षण किया। इसके बाद पत्रकारों से बातचीत में उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य सुविधाओं को और अधिक प्रभावी बनाया जाएगा। इसके लिए आवश्यक संसाधन उपलब्ध कराए जाएंगे। उन्होंने कहा कि प्रदेश सरकार की मंशा है कि बीमार लोगों को निःशुल्क स्वास्थ्य सेवाएं शासकीय चिकित्सालयों से मिलें। कोई भी बीमार व्यक्ति निराश होकर नहीं लौटे। उन्होंने कहा कि गत दिनों शहडोल में बच्चों की मौत के कारणों की समीक्षा के लिए उनके द्वारा संभाग के तीनों जिलों का भ्रमण किया गया है। आवश्यक संसाधन शीघ्र उपलब्ध कराए जाएंगे। संभाग स्तर पर बैठक लेकर अधिकारियों को आवश्यक निर्देश दिए गए हैं। भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को खाद्य और कृषि संगठन रोम ने अंतर्राष्ट्रीय राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार से सम्मानित किया है। हाल ही में पांच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के अवसर पर एक कार्यक्रम में इसकी घोषणा की गई है। इस संस्थान को यह पुरस्कार स्वस्थ मिट्टी के महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए दिया गया है। जनवरी 2021 में थाईलैंड में यह पुरस्कार दिया जाएगा। संस्थान के निदेशक डॉक्टर अशोक कुमार पात्रा ने बताया है कि सभी के लिए एक गर्व की बात है।
फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन है वो हम लोगों को जो एक अंतर्राष्ट्रीय जो पुरस्कार दिए हैं वो वो किंग भूमिबोल मृदा विश्व मृदा दिवस ट्वेंटी ट्वेंटी जो अवार्ड है इसी संस्थान में मिला है इस साल। वो हमारा भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद का संस्थान है और ये खुशी की बात है। आप सबसे ये बात मतलब शेयर करने में मुझे बड़ा खुश हो रहा है।
समाचारों में वक्त है ब्रेक का। ब्रेक के बाद समाचारों में आपका एक बार फिर स्वागत है। सहकारिता मंत्री डॉक्टर अरविंद भदौरिया ने बताया है कि आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश के अंतर्गत प्रदेश में 800 नवीन दुग्ध सहकारी समितियों का गठन किया जा रहा है। इससे प्रदेश के चालीस हजार दुग्ध उत्पादकों को लाभ होगा। उन्होंने बताया कि दुग्ध संघों द्वारा इन किसानों से एक लाख बीस हजार लीटर दुग्ध क्रय किया जा चुका है। डॉक्टर भदौरिया ने बताया कि दुग्ध सहकारी समितियों से संबंधित प्रदेश के दो लाख अड़सठ हजार दुग्ध उत्पादकों के किसान क्रेडिट कार्ड बनाए जा रहे हैं। इसके अंतर्गत पशुपालकों को पशुपालन के लिए एक लाख साठ हजार रूपये से तीन लाख रूपये तक का ऋण प्राप्त हो सकेगा। देश में कोविड नाइन्टीन से बत्तीस हजार नए मामलों के साथ भारत में कुल संक्रमित लोगों की संख्या सत्तानवे लाख पैंतीस हजार आठ सौ पचास तक पहुंच गई है। इनमें से अब तक तिरानवे लाख पंद्रह हजार पांच सौ इक्यासी मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। स्वस्थ होने वालों की दर चौरानवे दशमलव छह छह प्रतिशत है। इधर प्रदेश में अब तक दो लाख दो हजार से ज्यादा मरीज स्वस्थ हो चुके हैं। सबसे ज्यादा प्रभावित इंदौर जिले में चार सौ पंचानवे नए मरीज मिले हैं। यहां अब तक इकतालीस हजार से ज्यादा मरीज कोरोना को मात देकर अपने घर पहुंच चुके हैं। उज्जैन में तेईस नए मरीज मिले, वहीं तेईस मरीजों के स्वस्थ होने पर अस्पताल से छुट्टी दी गई। छिंदवाड़ा में छब्बीस नए मरीज मिले हैं। वहीं कोविड नाइन्टीन से दो मरीजों की मौत हुई है। देवास में कोरोना संक्रमण से उबरने वालों की दर पंचानवे दशमलव सैंतीस प्रतिशत हो गई है। यहां बीस मरीज स्वस्थ होकर घर लौटे। अशोकनगर में कोरोना संक्रमण से एक व्यापारी की मौत हुई। बैतूल से हमारे संवाददाता ने बताया कि जिले में आज पंद्रह लोगों में संक्रमण की पुष्टि हुई। वहीं तेरह मरीजों के स्वस्थ होने पर अस्पताल से छुट्टी दी गई।
वरिष्ठ रंगकर्मी उदय शहाणे ने प्रधानमंत्री नरेन्द्र मोदी द्वारा कोविड नाइन्टीन महामारी के खिलाफ चलाए जा रहे जनांदोलन को अपना समर्थन दिया है। श्री शहाणे ने लोगों से दो गज की दूरी का पालन करने, समय समय पर हाथ धोने और मास्क पहनने सहित अन्य सावधानियाँ बरतने की अपील की है।
ये जो समय है बहुत ही विकट समय है। पहली बार ऐसा हो रहा है कि हम हमारी सरकार पूरे प्रयास कर रही है कि ये वायरस फैलने से रुक जाए, लेकिन हम लोग असावधानी की वजह से इसे फैला रहे हैं। बहुत मामूली सी बातें ध्यान रखने योग्य है कि हमें बार बार हाथ धोना है, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करना है और मास्क लगा कर रखना है।
खेलों के क्षेत्र में प्रदेश में किए जा रहे अभूतपूर्व विकास और खिलाड़ियों को उपलब्ध कराई जा रही अंतर्राष्ट्रीय खेल सुविधाओं के लिए मध्यप्रदेश को best state promoting sports award से नवाजा गया है। भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ फिक्की द्वारा खेलों के क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान करने वाली खेल हस्तियों को INDIA स्पोर्ट्स अवार्ड 2020 प्रदान किए गए। ऑनलाइन समारोह में खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया को ये अवार्ड प्रदान किया गया। अब कुछ समाचार संक्षेप में। उच्च शिक्षा मंत्री मोहन यादव एक दिवसीय दौरे पर आज जबलपुर पहुँचे, जहाँ उन्होंने सर्किट हाउस में बीजेपी कार्यकर्ताओं से मुलाकात की और विभाग के अधिकारियों से वर्तमान स्थिति की जानकारी ली। मंदसौर शहर के शामगढ़ में आगामी चौदह दिसंबर को उद्योग और व्यापार शिविर आयोजित किया जाएगा। पन्ना में बाघ पी ट्रिपल वन का रेडियो कॉलर टाइट होने से गले में घाव हो गया। बाघ को बेहोश कर कड़ी मशक्कत कर रेडियो कॉलर को निकाला गया। सतना जिले के शासकीय उत्कृष्ट उच्चतर माध्यमिक विद्यालय अमरपाटन में आज विकासखंड स्तरीय चिकित्सकीय मूल्यांकन शिविर का आयोजन किया गया। गुना में फिट INDIA के तहत खेल एवं युवा कल्याण विभाग द्वारा प्रभात फेरी निकाली गई। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने फिर कहा, न्यूनतम समर्थन मूल्य प्रणाली रहेगी जारी, मंडियाँ भी नहीं होंगी बंद। भोपाल और खंडवा में महापौर पद के लिए ओबीसी महिला होंगी उम्मीदवार। ग्वालियर देवास समेत पाँच नगर निगम अनारक्षित महिला महापौर के लिए रिजर्व। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर प्रभुराम चौधरी ने कहा, प्रदेश में स्वास्थ्य सेवाओं को और ज्यादा प्रभावी बनाया जाएगा। आत्मनिर्भर मध्यप्रदेश के तहत राज्य में 800 नवीन दुग्ध सहकारी समितियों का गठन किया जाएगा और प्रदेश को मिला best state promoting sports award. Bulletin के अंत में आप सभी से एक अपील, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।